हम बाइबल में देखते हैं कि पंद्रह सौ से भी ज़्यादा उसमें भविष्यवाणियाँ दी गई हैं। ज़्यादातर ये भविष्यवाणियाँ पुराने नियम में दी गई है और उसके बाद कुछ भविष्यवाणियाँ प्रभु यीशु मसीह ने दी है और उसके बाद आखिरी में प्रकाशित वाक्य, उसके जितने भी अध्याय हैं ज़्यादातर वो भविष्यवाणी के बारे में बात करते हैं कि अंतिम दिनों में क्या क्या होगा। भविष्यवाणी वो बात होती है जिसमें परमेश्वर के लोग पहले से बता देते हैं कि आगे क्या होने वाला है, क्योंकि उनमें परमेश्वर की आत्मा रहती है और वे परमेश्वर की आत्मा के सहायता के साथ ये बता सकते हैं कि आ, कुछ महीनों में, कुछ सालों में या कुछ समय में ये क्या होने वाला है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए एक पर्टिकुलर भविष्यवाणी जिसके बारे में हम देखते हैं जो हमारे प्रभु यीशु मसीह ने कही या किया, भविष्यवाणी किया, उसके बारे में हम देखेंगे कि क्रूस की कथा, क्रूस की कहानी, क्रूस की सत्यता प्रभु यीशु मसीह ने क्यों हमारे लिए सही। तो चलिए पहले पढ़ लेते हैं उस भविष्यवाणी के बारे में और फिर आगे हम उसके बारे में कुछ टिप्पणी करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर हमारा शीर्षक देख रहे हैं कि यीशु मसीह की भविष्यवाणी जो कुछ दिनों के बाद सत्य हो गए। मैं आपके लिए पढ़ूँगा मत्ती रचित सुसमाचार उसका बीस अध्याय, मत्ती उसका बीस अध्याय और उसका सत्रह पद से मैं आगे पढ़ूँगा। यहाँ इस प्रकार से लिखा हुआ है, यीशु यरूशलेम को जाते हुए बारह चेलों को एकांत में ले गया और मार्ग में उनसे कहने लगा, देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और मनुष्य का पुत्र प्रधान याजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा और वे उसको घात के योग्य ठहराएँगे और उसको अन्य जातियों के हाथ सौंपेंगे कि वे उसे उपहास में उड़ाएँ और कोड़े मारें और क्रूस पर चढ़ाएँ और वह तीसरे दिन जिलाया जाएगा। तो ये जो प्रभु यीशु मसीह ने अपने बारे में भविष्यवाणी की कि उसके साथ कैसा होगा, लोग उसके साथ कैसा व्यवहार करेंगे। मैं आपको ये बताना माँगता हूँ कि अभी कुछ ही दिन बाद क्रिसमस का समय आने वाला है और आप और हम सब जानते हैं, विशेष करके जो ईसाई समाज है, जो विश्वासी समाज है, जो मसीही है, वो क्रिसमस को बहुत महत्व देता है, क्योंकि क्रिसमस के दिन अर्थात 25 दिसंबर को हमारे प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ। ठीक है, पूरे मसीह समाज में इसको मनाया जाता है, ठीक है। लेकिन प्रभु यीशु मसीह का जन्म तो हुआ और हमें खुशी है इस बात की, बिल्कुल खुशी है कि एक उद्धारकर्ता जन्मा है, ठीक है। जो स्वर्गदूतों ने बताया कि एक उद्धारकर्ता जन्मा है और वो हमारे पापों से हम हमें उद्धार देगा। फिर उसके बाद एक और जो त्योहार आता है और उसको हम कहते हैं गुड फ्राइडे और ईस्टर। ना, गुड फ्राइडे और ईस्टर के दिन हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह की बलिदान के बारे में वो हमारे लिए मारा गया, आ, उसे उसने क्रूस की दुख, कोड़े खाए और इस प्रकार की बातें हम पढ़ते हैं। और फिर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, जिसे हम ईस्टर के रूप में मनाते हैं। तो क्रिसमस, गुड फ्राइडे और ईस्टर, ये तीनों तीनों जो त्योहार हैं एक साथ जुड़े हुए हैं। हम किसी एक त्योहार को अलग करके नहीं कर सकते हैं। यदि क्रिसमस है तो गुड फ्राइडे भी है, और यदि गुड फ्राइडे है तो ईस्टर भी है। क्रिसमस के दिन प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ। गुड फ्राइडे के दिन या शुभ शुक्रवार भी कहते हैं, उस दिन प्रभु यीशु मसीह अपने आप को क्रूस पर बलिदान कर दिया और ईस्टर के दिन अर्थात तीसरे दिन वो मुर्दों में से जी उठा और आज वो जीवित परमेश्वर है। तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने चेलों के साथ ये भविष्यवाणी की और क्या भविष्यवाणी की हम देखते हैं। सत्रह पद, मत्ती उसका बीस अध्याय और सत्रह पद। यीशु यरूशलेम को जाते हुए बारह चेलों को एकांत में ले गया और मार्ग में उनसे कहने लगा। एक बात हम नोट करते हैं यहाँ पर कि प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले तो बहुत तेरे थे, लेकिन यीशु मसीह के अपने बारह चुने हुए चेले भी थे और वह उनके साथ रहता था, उनके साथ मिनिस्ट्री करता था, सेवकाई करता था, उनको सिखाता था अपने बारे में, भविष्य के बारे में और कैसे कैसे उन्हें प्रचार करना है और एक तरह से चेलापन जिसे कहते हैं ना, उनको सिखाता था। लेकिन हमें ये भी याद है कि उस बारह में से एक थोड़ा सा जिसे हम कहते हैं ना गद्दार या झूठा चेला था, अर्थात यहूदा इस्करियोती, जिसने प्रभु यीशु मसीह को तीस के तीस चांदी के सिक्के के लिए पकड़वाया गया। खैर वो अलग स्टडी है, लेकिन हम जो इस इसके लिए यहाँ पर बात करते हैं कि यीशु मसीह चेलों के साथ बातें करने लगा और उसने क्या बातें की। अठारहवां पद, देखो हम यरूशलेम को जाते हैं। ठीक है, वो यरूशलेम को जा रहे थे और मनुष्य का पुत्र प्रधान याजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा। ये भविष्यवाणी उन्होंने अपने बारे में की। अब जो मनुष्य का पुत्र और परमेश्वर का पुत्र, दो टर्म्स या दो वाक्य हम इस्तेमाल करते हैं प्रभु यीशु मसीह के बारे में। पहला है परमेश्वर का पुत्र और दूसरा है मनुष्य का पुत्र। परमेश्वर का पुत्र इस प्रकार से है कि वो परमेश्वर की ओर से आया, परमेश्वर का इकलौता बेटा जिसे हम कहते हैं, है ना, परमेश्वर की ओर से आया, उसमें परमेश्वर की आत्मा थी। ठीक है, वो खुद परमेश्वर था। जैसे कि यूहन्ना एक एक में हम पढ़ते हैं, आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था और वचन ही परमेश्वर था। तो हम देखते हैं कि ये वचन जो है परमेश्वर का पुत्र है, जिसने पूरी दुनिया की सृष्टि की, आपकी सृष्टि की, हमारी सृष्टि की, हम सबों की, जो हम देखते हैं, फील करते हैं, जो अनदेखी सृष्टि है, उसे भी प्रभु ने बनाया और उसका सृष्टि करता है। लेकिन परमेश्वर के पुत्र के साथ साथ उसका एक और टाइटल था और वो था मनुष्य का पुत्र। मनुष्य का पुत्र का मतलब जब उसने मरियम से जन्म लिया शारीरिक रूप से और जन्म से लेकर के 33 साल तक, या कुछ लोग कहते हैं 30 साल, इसके बीच में उसने अपना जीवन गुजारा और आखिरी तीन साल वो मिनिस्ट्री या सेवकाई में लगा रहा। प्रभु यीशु मसीह के बारे में देखते हैं कि उसको मनुष्य का पुत्र भी कहलाया गया और यहीं पर वो अपने आप को यही कहता है कि देखो हम यरूशलेम को जाते हैं। हम का मतलब यीशु मसीह और चेले, और मनुष्य का पुत्र प्रधान याजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा। तो ये उसने पहले से ही देख लिया था कि ऐसा होगा, क्योंकि वो खुद परमेश्वर है, उसे पता है कि आ, क्या होने वाला है, तो वो अपने चेलों को बता रहा है। अब जब चेले इन बातों को सुनते हैं तो थोड़ा सा असमंजस में पड़ जाते हैं, भाई ऐसा कैसे होगा, हमारा मास्टर ऐसे कैसे पकड़वाया जाएगा। नेचुरली स्वाभाविक है कि कौन अपने गुरु को पकड़वाएगा, है ना। लेकिन हम देखते हैं यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह ये बात कहते हैं कि मनुष्य का पुत्र प्रधान याजकों के द्वारा पकड़वाया जाएगा। फिर दूसरी बात उन्होंने ये बात कही, और वे उसको घात के योग्य ठहराए जाएँगे। यदि आप और आगे पढ़ें 21, 22, 23 ऐसे, तो वहां पर हम देखते हैं कि किस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह को पकड़कर याजकों के पास और जो वहां पर जो कोर्ट था उसके पास लाए और पिलातुस के पास लाए और लोगों ने उसको बहुत ज़ोर से चिल्ला चिल्ला कर कहा, इसे क्रूस पर चढ़ाओ। भाई क्यों क्रूस पर चढ़ाओ? क्योंकि लोग कहे कि इसने अपने आप को प्रभु कहा है, ये पापों को क्षमा करने वाला है, ये कैसे हो सकता है? मतलब लोग अपनी तरफ़ से सोच रहे थे। आ, तो आ, जो पिलातुस था उसने सब निरीक्षण किया और उसने कहा मैं तो इसके जीवन में कोई ऐसी गलती पाता नहीं हूँ कि इसको क्रूस पर चढ़ाया जाए। नहीं नहीं, लेकिन भीड़ जो थी उसने उन पर प्रेशर किया, दबाव डाला और इस प्रकार की भविष्यवाणी प्रभु यीशु मसीह ने कही अपने बारे में कि वो उसको पकड़वाएँगे और उसको घात के योग्य ठहराएँगे। तब हम देखते हैं कि उसको ये दंड दंड सुनाया गया, जजमेंट दिया गया, न्याय सुनाया गया कि इसको क्रूस पर चढ़ाए। उन्नीस पद, और उसको अन्य जातियों के हाथ सौंपेंगे कि वे उसे उपहास में उड़ाए, मजाक में उड़ाए। अगर आप पढ़ें मत्ती, मरकुस, लूका, यूहन्ना, तो विशेष करके दो सुसमाचार में पढ़ते किस प्रकार से लोगों ने उसका ठट्ट ठट्ठा किया, हँसी मजाक किया, किसी ने उसको थप्पड़ मारा और कहा बता किसने मारा, हाँ, किसी ने उस पर थूका, कोई ये कह रहा था कि अरे इसने औरों को बचाया, खुद को नहीं बचा सकता। बल्कि एक डाकू जो टंगा हुआ था प्रभु यीशु मसीह के साथ, उसने भी ठट्ठों में उड़ाया, कहा यदि तू है परमेश्वर का पुत्र तो भाई अपने आप को बचा और हमें बचा। तो लोगों ने उसका मजाक उड़ाया, उपहास में उड़ाए, कोड़े मारे। वो हमारे पापों के लिए कोड़ा खाया, उसको कोड़े मारे गए। और कोड़ा जो होता था उन दिनों में, आजकल के कोड़े के समान नहीं है। कोड़ा जो होता था वो चमड़ी का, चमड़ी की रस्सी होती थी और उस रस्सी में लोहे के से कांटे लगे रहते थे, ताकि जब कोड़े मारे जाए, कोड़े मार करके जब खींचा जाए शरीर के ऊपर से, तो उसके शरीर को वो चीरता हुआ निकल आए। आप समझ सकते हैं कितना पेन, कितना दर्द प्रभु यीशु मसीह ने आपके लिए और हमारे लिए सहा। तो ये कहा है यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह ने कहा है कि उसको कोड़े मारे और फिर उसको क्रूस पर चढ़ाए। अब देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि प्रभु यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाया गया, ये मतलब उसने वो, वो उस क्रूस की ओर वो देख रहा है। अब क्रूस की मौत क्यों? क्योंकि सुनिए, बाइबल में ये कह, कहा जाता है, मत्ती, मत्ती नहीं, रोमियो तीन तेईस छह तेईस की सबने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है, है ना। हम सबने पाप किया, आपने, हमने, दुनिया में सब लोगों ने, मानव जाति ने पाप किया। अब उस पाप की मजदूरी क्या है? पाप की मजदूरी तो मौत है, मृत्यु है। हम्म?
क्योंकि हम परमेश्वर से अलग हो गए पाप के कारण। अब परमेश्वर तो पवित्र है, वो पाप और पवित्रता कैसे मेल खाए? इसी को दूर करने के लिए प्रभु यीशु मसीह ने आ, अपनी जान क्रूस पर दिया। ये बात हम यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। तो ये बात प्रभु यीशु मसीह ने भविष्यवाणी के बारे में आ, मतलब अपने अपने बारे में भविष्यवाणी किया और एग्जैक्टली बिल्कुल ही वैसा हुआ कि उसको क्रूस पर टंगाया गया, दो डाकू उसके दाएँ बाएँ लगाए गए, भीड़ उसको मार रही थी, उसके छाती में भाला भेदा गया, उसके सिर पर कांटों का ताज पहनाया गया और उसके ऊपर लिखा एक पत्री की, इसने कहा कि ये यहूदियों का राजा है और उसके हाथ पाँव में कीले ठोकी गए, जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, पिक्चर में देख रहे हैं। तो ये जो लाल निशान जो आप तीर देख रहे हैं, प्रभु यीशु मसीह ने अपने बारे में एक भविष्यवाणी की कि मेरे साथ ऐसा होगा कि मनुष्य के पुत्र को क्रूस पर चढ़ाएँगे। फिर एक और भविष्यवाणी जो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो है कि वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। हाँ, पाप का बलिदान तो उसने किया, अर्थात मृत्यु तो आई उसके जीवन में, और फिर उसके बाद उसने लास्ट में उसने कहा आ, समाप्त हुआ, खत्म हुआ, जो उद्धार का कार्य था वो खत्म हुआ। और फिर उसके बाद प्रभु यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, जिसे हम ईस्टर के रूप में मनाते हैं, ठीक है। तो वो सिर्फ ना हमारे पापों के लिए मरा, ना सिर्फ हमारे पापों के लिए बलिदान हुआ स्वेच्छा से, लेकिन वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और आज क्या है, जीवित परमेश्वर है, है ना। तो इसके बारे में एक और चीज एक जगह और पढ़ते हैं जो मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। पाया जाता है पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय, पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय, और उसका मैं आपके लिए पढ़ूँगा तीन पद से। यहां पर भी वही बात लिखी हुई है जो प्रभु यीशु मसीह ने भविष्यवाणी के रूप में अपने बारे में कही। इसी कारण मैंने सबसे पहले तुम्हें वह बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि पवित्र शास्त्र के वचन के अनुसार यीशु मसीह हमारे पापों के लिए मर गया, गाड़ा गया और पवित्र शास्त्र के अनुसार तीसरे दिन जी भी उठा और कैफा और तब बारह को दिखाई दिया और फिर पांच सौ से भी अधिक भाइयों को एक साथ दिखाई दिया, जिनमें से बहुत सारे अब तक वर्तमान हैं, है ना। तो यहां पर हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह अपने प्राण की आहुति दे करके, बलिदान दे करके वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। आज वो जीवित परमेश्वर हैं।
भाई देखिए, न्याय का चुकता भी हो गया। कहने का मतलब जो पाप की मजदूरी थी वो मौत, बलिदान उसने कर दिया। उसके साथ ही साथ आपके लिए और मेरे लिए खुशखबरी है। खुशखबरी क्या है भाई? अब पाप के लिए किसी और को मरने की जरूरत नहीं है, है ना? क्योंकि यीशु मसीह एक बार हम सबों के लिए, मानव जाति के लिए बलिदान हुआ और वो जो मृत्यु का जो श्राप था वो हट गया। अब ये मेरे लिए तभी साबित होगा जब मैं उस पर विश्वास करूं, प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में अनुग्रह अनुसरण करूं, अपने पापों से पश्चाताप करूं और पूरी रीति से सौ प्रतिशत मैं यीशु मसीह पर विश्वास करूं कि वो मेरे पापों के लिए मारा गया, बलिदान हुआ और प्रभु मैं तुझे ग्रहण करता हूं, करती हूं और तू मेरे लिए जी उठा, ये भी मैं विश्वास करता हूं। तो जैसे हम ये प्रार्थना अपने दिल में करते हैं सच्चे दिल से, तो भाई अनंत जीवन हमारा हो जाता है, है ना? जैसे कि लिखा हुआ है यूहन्ना तीन सोलह में क्या लिखा है? क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे नाश न हो परंतु अनंत जीवन पाए। तो यहां पर हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने ये भविष्यवाणी कही अपने बारे में कि मनुष्य के पुत्र के साथ ऐसा होगा, और वो सत्य हो गया, सच बात हो गई है, है ना? और क्योंकि ये परमेश्वर का वचन है तो सत्य तो होना ही होना है। तो घात किया जाएगा, कोड़े मारे जाएंगे और उसको ठट्ठा में उड़ाया जाएगा, उपहास में उड़ाया जाएगा और फिर उसको क्रूस पर चढ़ाया, कीले ठोकी गई और कांटा कांटों का ताज पहनाया गया, बाजू में भाला भेदा गया, जैसे कि आप देख रहे हैं एक खून सा बह रहा है उसके दाहिने तरफ। तो ये सब उसने हमारे पापों को दूर करने के लिए वो बलिदान जो आपको और मुझे करना था वो किया उसने। पाप की मजदूरी तो मौत है, हम सबों को मौत मिलना था, लेकिन यीशु मसीह ने अपने ऊपर वो मौत ले ली। अब आपको और मुझको इस बलिदान को ग्रहण करना है। फिर उसने कहा कि तीसरे दिन वो मुर्दों में से जी उठेगा। तो आज वो जीवित परमेश्वर है। तो ये मानव जाति का जो आ, सबसे बड़ा गुड न्यूज यदि आप सुन सकते हैं तो ये हम सबों के लिए यहाँ पर दिया गया है। अब जैसे कि कभी-कभी क्या होता है कि बहुत सारी बातें होती हैं, दुर्घटनाएं होती हैं, चाहे वो भूकंप हो, लोग मारे जाते हैं, मर जाते हैं, या कोई बीमारी हो, अस्पताल में मौत हो जाती है, या आ, और भी एक्सीडेंट हो जाते हैं।
भाई मरने के बाद क्या है, है ना? मरने के बाद यदि हम प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण नहीं करते हैं तो हमारे लिए तो नरक है और कोई दूसरा रास्ता नहीं है, क्योंकि हम पाप में मर गए, हमने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण नहीं किया। लेकिन आज हम जो जीवित हैं, आपके लिए, मेरे लिए, हम सबों के लिए एक चुनौती है कि आप जीते जी ये कल तक न छोड़िए कि मैं कल देख लूंगी, कल देख लूंगा। नहीं, आज इसी समय उद्धार का समय है, ऐसा लिखा हुआ है बाइबल में, परमेश्वर के वचन में। तो आज आप, आज, आज ही प्रभु यीशु मसीह को, अभी प्रभु यीशु मसीह को अपना जीवन दे और उसे उद्धारकर्ता करके ग्रहण कर ले। तो हम देखते हैं यहां पर कि प्रभु यीशु मसीह की जो भविष्यवाणी थी वो बिल्कुल सटीक रूप से, सही रूप से क्या हुआ, एक सत्य के रूप में, फैक्ट के रूप में, ऐतिहासिक फैक्ट है ये, ऐतिहासिक सच्चाई है ये, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर पूरी हुई। चलिए मैं आपके लिए फिर से पढ़ देता हूं वो जो भविष्यवाणी प्रभु यीशु मसीह ने अपने लिए की, जो परमेश्वर के पुत्र आ, के बारे में बताता है। मत्ती उसका बीस अध्याय सत्रह से सुनिए। यीशु यरूशलेम को जाते हुए बारह चेलों को एकांत में ले गया और मार्ग में उनसे कहने लगा, देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और मनुष्य का पुत्र अर्थात प्रभु यीशु मसीह प्रधान याजकों और राज शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा और वे उसको घात के योग्य ठहराएंगे और उसको अन्य जातियों के हाथ सौंपेंगे कि वे उसे उपहास में उड़ाएं और कोड़े मारें और क्रूस पर चढ़ाएं और वह तीसरे दिन जिलाया जाएगा। तो ये बात हम देखते हैं कि ऐसा ही भविष्यवाणी पूरी हुई। तो जो भी बाइबल में भविष्यवाणी लिखी गई है वो अक्षरशः पूरी होती है। तो होशियार रहिए, इसको हम सिर्फ कहानी के रूप में न लें, लेकिन एक सत्यता के रूप में लें और अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह के हाथ में सौंपे, ताकि हम, मैं और आप उस अनंत जीवन के भागी हो सके। ये शारीरिक जो मनुष्य है, शरीर में जो जान है ना, वो तो चला जाएगा एक दिन, लेकिन वो जीवन जो प्रभु यीशु मसीह हमें देगा वो अनंत काल का होगा। उसमें हम कभी नहीं मरेंगे, हम अनंत काल तक जीवित ही रहेंगे। सो प्रियो, आइए हम प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में अनुसरण करें, उसे अपने जीवन में बुलाएं और उसके वचनों के अनुसार चलें।